दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं धर्मेन्द्र, फिरोज़ खान और मनोज कुमार साहब की साल 1970 से लेकर साल 1975 तक की सभी फिल्मों के बारे में, यानी कि छह सालों के करियर पर हम नजर डालेंगे। धर्मेन्द्र, फिरोज़ खान और मनोज कुमार के साल 1970 से लेकर साल 1975 तक इन तीनों अभिनेताओं ने टोटल कितनी कितनी फिल्मों में काम किया, कितनी हिट रही, कितनी सुपर हिट रही, कितनी ब्लॉकबस्टर रही और कितनी फ्लॉप रही और सबसे ज्यादा हिट और सुपरहिट किसके नाम रही, इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले धर्मेन्द्र के बारे में। तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि धर्मेन्द्र ने 1970 से लेकर साल 1975 तक टोटल 37 फिल्मों में काम किया था, 37 फिल्मों में। 1970 में धर्मेन्द्र साहब ने की थी मन की आंखें, तुम हसीन मैं जवां, शराफत, मेरा नाम जोकर, कब क्यों और कहां, जीवन मृत्यु और इश्क पर जोर नहीं। मन की आंखें 75 लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। तुम हसीन मैं जवान एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। शराफत एक करोड़ साठ लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। मेरा नाम जोकर एक करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। कब क्यों और कहां एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी। जीवन मृत्यु दो करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और इश्क पर जोर नहीं पचपन लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 1971 में धर्मेन्द्र ने की थी चार फिल्में, रखवाला, नया जमाना, मेरा गांव मेरा देश और गुड्डी। रखवाला पिचानवे लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। नया जमाना एक करोड़ पांच लाख रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी। मेरा गांव मेरा देश तीन करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी और गुड्डी अठहत्तर लाख रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी। 1972 में धर्मेन्द्र ने की थी सीता और गीता, समाधि, राजा जानी, ललकार, दो चोर और अनोखा मिलन। सीता और गीता तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी। समाधि एक करोड़ साठ लाख रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी। राजा जानी ढाई करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। ललकार एक करोड़ रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी। दो चोर बयासी लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। अनोखा मिलन अस्सी लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। 1973 में धर्मेन्द्र ने की थी यादों की बारात, फागुन, कीमत, कहानी किस्मत की, जुगनू, ब्लैकमेल, लोफर, झील के उस पार और ज्वार भाटा। यादों की बारात दो करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। फागुन अस्सी लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। कीमत एक करोड़ दस लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। कहानी किस्मत की ढाई करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। जुगनू साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी। ब्लैकमेल एक करोड़ रुपए कमाकर बिलो एवरेज रही थी। लोफर दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। झील के उस पार एक करोड़ बीस लाख रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी और ज्वार भाटा पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी।
1974 में धर्मेंद्र ने की थी चार फिल्में, रेशम की डोरी, पत्थर और पायल, पॉकेट मार और दोस्त। रेशम की डोरी एक करोड़ दस लाख रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी। पत्थर और पायल एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी। पॉकेट मार पिचानवे लाख रुपए कमाकर बिलो एवरेज रही थी और दोस्त ढाई करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। 1975 में धर्मेंद्र ने की थी साजिश, प्रतिज्ञा, एक महल हो सपनों का, चुपके चुपके, चैताली, अपने दुश्मन और शोले। साजिश 50 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। प्रतिज्ञा साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी। एक महल हो सपनों का 55 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। चुपके चुपके एक करोड़ रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी। चैताली 80 लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। अपने दुश्मन 60 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और शोले 15 करोड़ रुपए कमाकर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं फिरोज़ खान के बारे में। तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि फिरोज़ खान ने साल 1970 से लेकर साल 1975 तक टोटल 14 फिल्मों में काम किया था। 1970 में फिरोज़ खान ने की थी सिर्फ एक फिल्म, फिल्म का नाम था सफर और सफर फिल्म डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर हिट साबित हुई थी। 1971 में तीन फिल्में की थी फिरोज़ खान ने, मेला, एक पहेली और उपासना। मेला एक करोड़ बीस लाख रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी, एक पहेली 45 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और उपासना पिचासी लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। 1972 में फिरोज खान ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था, फिल्म का नाम था अपराध और अपराध फिल्म एक लाख एक करोड़ दस लाख रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी। 1973 में भी फिरोज खान ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था, फिल्म का नाम था कश्मकश और ये फिल्म 50 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप साबित हुई थी। 1974 में फिरोज खान ने की थी किसान और भगवान, खोटे सिक्के, गीता मेरा नाम, भगत धन्ना जट, अनजान राहे और इंटरनेशनल क्रुक। किसान और भगवान 60 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। खोटे सिक्के एक करोड़ रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी। गीता मेरा नाम एक करोड़ बीस लाख रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी। भगत धन्ना जट एक करोड़ पचास लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। अनजान राहे पैंसठ लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और इंटरनेशनल क्रुक 60 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 1975 में फिरोज खान ने सिर्फ दो फिल्में की थी, काला सोना और धर्मात्मा। काला सोना डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर अबव एवरेज रही थी और धर्मात्मा ढाई करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। अब दोस्तों अगर बात करें मनोज कुमार की, तो मनोज कुमार ने साल 1970 से लेकर साल 1975 तक टोटल आठ फिल्मों में काम किया था और 1970 में मनोज कुमार ने की थी पूरब और पश्चिम, पहचान और यादगार। पूरब और पश्चिम दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी, पहचान एक करोड़ बीस लाख रुपए कमाकर सेमी हिट रही थी और यादगार पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी।
1971 में मनोज कुमार ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था, फिल्म का नाम था बलिदान और बलिदान एक करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। 1972 में मनोज कुमार साहब ने सिर्फ दो फिल्में की थी, बेईमान और शोर। बेईमान दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी और शोर अठासी लाख रुपए कमाकर बिलो एवरेज रही थी। 1973 मनोज कुमार के लिए बिल्कुल खाली था, इस साल इन्होंने कोई भी फिल्म नहीं की थी। 1974 में सिर्फ एक फिल्म में काम किया था मनोज कुमार ने, रोटी कपड़ा और मकान, और रोटी कपड़ा और मकान पाँच करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 1975 में आ, मनोज कुमार साहब ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था, फिल्म का नाम था सन्यासी और सन्यासी फिल्म चार करोड़ पचास लाख रुपए कमाकर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों अब अगर बात करें हिट और सुपरहिट फिल्मों की, किसके नाम है सबसे ज्यादा, तो चलिए देखते हैं। और सबसे पहले बात करेंगे धर्मेंद्र की। तो धर्मेंद्र की टोटल इन छह सालों में सैंतीस फिल्में थी और सैंतीस फिल्मों में धर्मेंद्र साहब ने आठ फिल्में हिट की थी, जिसमें तुम हसीन मैं जवां, शराफत, जीवन मृत्यु, राजा जानी, यादों की बारात, कहानी किस्मत की, लोफर और दोस्त, ये फिल्में शामिल थी। सुपरहिट चार फिल्में हैं, प्रतिज्ञा, जुगनू, सीता और गीता और मेरा गांव और मेरा देश। ब्लॉकबस्टर की अगर बात करें तो एक फिल्म है ब्लॉकबस्टर शोले, और सेमी हिट की अगर बात करें तो छह फिल्में सेमी, सेमी हिट है, चुपके चुपके, पत्थर और पायल, ललकार, समाधि, नया जमाना, कब क्यों और कहाँ। बात करें फिरोज़ खान की तो फिरोज़ खान की टोटल चौदह फिल्में हैं। चौदह फिल्मों में हिट तीन फिल्में हैं, सफर, भगत धन्ना जट और धर्मात्मा। सुपरहिट कोई फिल्म नहीं है, ब्लॉकबस्टर कोई फिल्म नहीं है और सेमी हिट एक फिल्म है मेला। बात करें मनोज कुमार की तो मनोज कुमार की टोटल आठ फिल्में हैं, आठ फिल्में हैं इन छह सालों में। हिट दो फिल्में हैं, पूरब और पश्चिम, बेईमान। सुपरहिट कोई फिल्म नहीं है, ब्लॉकबस्टर एक फिल्म, दो फिल्म है ब्लॉकबस्टर, रोटी कपड़ा और मकान और सन्यासी। सेमी हिट की बात करें तो एक फिल्म है सेमी हिट पहचान। तो दोस्तों अब अगर बात करें बाजी की तो यहाँ पर धर्मेंद्र साहब का ये जो दौर था ये बहुत ही ज़बरदस्त और सदाबहार दौर था इनका। तो धर्मेंद्र साहब ने आप बाजी मारी है, बाकी तो फिरोज़ खान और मनोज कुमार साहब ने उतनी फिल्में नहीं की है। लेकिन अगर दूसरे नंबर की बात करें तो मनोज कुमार साहब दूसरे नंबर पर है और मनोज कुमार साहब ने जो भी फिल्में की बड़ी ज़बरदस्त, बड़ी धांसू और बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में दी। बात करें फिरोज़ खान की तो फिरोज़ खान यहाँ पर तीसरे नंबर पर रहे। तो दोस्तों आपको इन तीनों में किसकी परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।